Stree 2 का कलेक्शन अभी भी डिक्लाइन मोड में नहीं गया है। ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम के रिलीज होने के बाद में कई लोग इस बारे में बोल रहे थे कि यार stree का कलेक्शन अब ज़रूर कम हो जाएगा, लेकिन ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम के साथ में एक बात ये जुड़ गई कि भाई ये मूवी जो है किसी भी नेशनल चेन में रिलीज़ नहीं हुई है, तो ऐसे में नेशनल चेन्स में अभी भी stree 2 का ही कब्जा है। 12,500 के करीब शोज इसके रिलीज़ हुए हैं ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम के, लेकिन क्योंकि नेशनल चेन्स में नहीं गए इसलिए stree को अभी भी पूरा पूरा टेंशन मिल रहा है। और क्योंकि हिंदी के कम शोज हैं ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम के, इस चक्कर में भी stree का अभी भी एक रुतबा जो है वो बना हुआ है। stree ने अच्छा काफ़ी अच्छे अच्छे रिकॉर्ड भी बना लिए हैं। सबसे बड़ी बात तो ये कि इसने गदर 2 का जो रिकॉर्ड था वो भी तोड़ दिया है। तो ऐसा नहीं है कि इस मूवी को लेकर हम जो बातें भैया कर रहे हैं वो कोई गलत बातें कर रहे हैं, मूवी तहलका मचा रही तो अच्छी बात है। stree 2 का दरअसल जो डंका है वो बॉक्स ऑफिस के ऊपर बेहतरीन तरीके से बज रहा है। ओ stree कलाना से लेकर ओ stree रक्षा करना तक shraddha kapoor और राजकुमार राव का सफ़र जो है बहुत शानदार रहा है अभी तक हाल फिलहाल का। stree 2 के खौफ के सामने सलमान, शाहरुख खान की कई बड़ी बड़ी फिल्मों ने भी बिल्कुल हाथ जोड़ लिए हैं, दम तोड़ दिया है कि भाई ये मूवी क्या तो कमाई कर रही है यार, मज़ा आ गया देखकर। रणबीर कपूर की एनिमल से लेकर प्रभास की बाहुबली तक तो stree 2 कई मामलों में धूल चटा चुकी है। अब इस फिल्म ने सनी देओल की गदर 2 पर भी एक बड़ा प्रहार किया और एक बड़ा रिकॉर्ड जो है वो उसका चकनाचूर कर दिया है। stree 2 ने दरअसल जिस दिन बॉक्स ऑफिस पर अपने पैर रखे थे उसी दिन से इसकी पकड़ मजबूत है और तब से ही बनी हुई है। इस दौरान अक्षय कुमार की खेल खेल में और जॉन अब्राहम की वेदा भी आई, लेकिन stree 2 का ये फिल्म जो है कुछ बिगाड़ नहीं पाई, पता भी नहीं चला। वेदा तो गायब हो गई, खेल खेल में तो फिर भी टिकी हुई है। stree 2 ने पहले दिन 51 करोड़ का नेट कलेक्शन किया था, जो कि कई बड़ी बड़ी फिल्मों को इसको तारे दिखाने के लिए काफ़ी था। मेकर्स भी इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि भाई 50 करोड़ में बनी stree भारत में 500 करोड़ के क्लब में शामिल होने वाली एक मूवी बनेगी और पहले ही दिन अपना बजट रिकवर कर लेगी। shraddha kapoor, राजकुमार राव, पंकज त्रिपाठी, अपार शक्ति खुराना, अभिषेक बनर्जी की इस मूवी को लोगों ने वाकई में भर भर के प्यार दिया है। stree 2 को रिलीज हुए अब करीब 3 हफ्ते हो चुके हैं। रिलीज के 22वें दिन अमर कौशिक के डायरेक्शन बनी इस मूवी ने सनी देओल की मूवी को पछाड़ दिया। सैकनल की जो ताज़ा रिपोर्ट है उसके मुताबिक stree 2 ने रिलीज के 22वें दिन 5 करोड़ का कलेक्शन किया है और ये कमाई stree 2 की अब तक की सबसे कम कमाई है। वहीं शुरुआती आंकड़े हैं तो मतलब 25-30 लाख ऊपर नीचे हो भी सकता है। stree 2 की अब तक का टोटल कलेक्शन की बात करें तो इस फिल्म में अभी तक 502 करोड़ रुपए कमा लिए हैं। 50 करोड़ के मात्र खर्चे में बनी इस मूवी ने 500 करोड़ कमा लिए हैं, मतलब 10 गुना पैसा निकाल लिया यार, 10 गुना। सनी देओल की मूवी की बात करें तो जब ये गदर 2 रिलीज हुई तब लोगों के बीच में इसकी एक गजब की दीवानगी देखने के लिए मिली थी। लोग ट्रैक्टर में भर भर के मूवी देखने जा रहे थे। एक्शन हीरो सनी देओल की फिल्में बस उनके नाम से और 2.5 किलो के हाथ से ही चल जाया करती थी। एक समय ऐसा भी था। अपने लंबे वक्त के बाद में एक के बाद एक फ्लॉप देने के बाद सनी देओल का स्टारडम कहीं खो गया था और गदर 2 की शानदार सक्सेस के बाद एक्टर को फिर से अपना वो स्टारडम मिला है। गदर 2 हिंदी सिनेमा की भारत में सबसे तेज 500 करोड़ कमाई करने वाली चौथी फिल्म बन गई थी, लेकिन अब इसका रिकॉर्ड श्रद्धा की stree 2 ने तोड़ दिया।
गदर 2 ने भारत ने 500 करोड़ 24 दिन के अंदर कमा लिए हैं। वहीं stree 2 ने 500 करोड़ का ये आंकड़ा महज 22 दिनों के अंदर ही हासिल कर लिया था। इतना ही नहीं, श्रद्धा की stree 2 ने वर्ल्ड वाइड कलेक्शन के मामले में भी गदर 2 को बहुत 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 ज़्यादा पीछे छोड़ दिया। तो ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पर एक बढ़िया तरीके का कंपटीशन जो है वो क्रिएट हो चुका है। अगर हम बात करें यहाँ पर stree 2 के कलेक्शन की, तो भाई वीक 3 में इस मूवी ने जो है 70 करोड़ का कलेक्शन निकाला है और इसके पहले सेकेंड वीक में 141 करोड़ का था, वीक 1 में 291 करोड़ का था और अब जो इसका total world wide gross collection हो चुका है वो करीब 717 करोड़ रुपए हो चुका है। 600 करोड़ रुपए इंडिया ग्रॉस है और ओवरसीज़ ग्रॉस की बात करें तो वो 117 करोड़ है। ऐसे में टोटल मिलाकर 717 करोड़ रुपए का इस मूवी का टोटल ग्रॉस कलेक्शन हो चुका है। ऑक्यूपेंसी की बात करें तो गोट के रिलीज होने के बावजूद भी इसकी 18% की ऑक्यूपेंसी बनी हुई है। 15% मॉर्निंग शोज़ में, 21% आफ्टरनून शोज़ में, 17% इवनिंग शोज़ में और 18% नाइट शोज़ में। तो ऐसा नहीं है कि मूवी को लेकर अभी कोई क्रेज़ कम हुआ है। वहीं खेल खेल में भी जैसे तैसे करके थिएटरों में टिकी हुई है। इस मूवी ने 22 दिनों में जो कलेक्शन किया है उसमें इस मूवी ने थर्सडे को 53 लाख का कलेक्शन किया था। 50-60 लाख के आसपास की लाइन इस मूवी ने ही पकड़ के रखी हुई है, मतलब उससे कम नहीं जा रही है। 32 करोड़ रुपीस का इसका टोटल कलेक्शन हो चुका है। तो ऐसा भी नहीं कह सकते कि भाई मूवी का कलेक्शन जो है अभी काफ़ी ख़राब है। मतलब एक ऐसा है कि जिस कंपटीशन में ये मूवी उतरी थी उस कंपटीशन में इस मूवी ने फिर भी एक हद तक थोड़ा बहुत तो कवर कर लिया है। हालांकि इसका बजट 100 करोड़ रुपये बताया जा रहा है, तो 100 करोड़ के बजट से तो ये मूवी काफ़ी दूर है और फिलहाल लग नहीं रहा है कि अब उसके आसपास भी पहुंच पाएगी। 22% की इसकी ऑक्यूपेंसी गई है, 17.37 की मॉर्निंग में, 30% की आफ्टरनून में, 19% की इवनिंग में और 20% की नाइट में। ये कहानी इसकी गई है। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाके बताएं कि आपका इस बारे में क्या कुछ कहना है। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।